सभी साथियों को मेरा हार्दिक बढ़ाँ दोस्तों आज हम इस पूरे वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि सनातन धर्म का महत तो क्या है सनातन धर्म कितना पुराना है सनातन धर्म की ताकत क्या है सनातन धर्म का मतलब क्या है देखिए मैं आपको इस पूरे वीडियो में बताने वाला हूँ जो चैनल पर पहली बार आये हैं जो भी साथी वो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन का बटन दबा दें ताकि अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके तो देखिए यहां पर बात करेंगे सनातन धर्म सनातन धर्म अपने आप में एक बहुत बड़ा धर्म है दुनिया का सबसे बड़ा धर्म है सनातन धर्म अब देखिए यहां पर मैं आपको बताने वाला हूँ सनातन सब्द है उसका अर्थ आपको जान लेना चाहिए सबसे प वाला है सनातन धर्म देखिए दुनिया का सबसे पुराना धर्म है सनातन धर्म दुनिया का सबसे सक्तिसाली धर्म है सनातन धर्म दुनिया का सबसे बड़ा सिच्छक धर्म है सनातन धर्म दुनिया का एक ऐसा धर्म है जो वसुध है वह कुटम्मकम की आधार सिला जिस धर्म ने रखी देखिए जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ओम आप ओम का उच्चानर करके देखिए जितना लंबा आप ओम का उच्चानर करेंगे आपको समझ में आएगा कि सनातन धर्म का देखिए ये जो सनातन धर्म का जो प्रतीक है ओम आपके सामने दिखाई दे रहा ह स्वास्तिक सनातन धर्म का प्रतिक है तो देखें ये सनातन धर्म के वो महतपूर और देखें वो पवित्र सब्द है जिसमें देखें पूरी दुनिया समाई हुई है ओम के अंदर पूरी दुनिया समाई हुई है सनातन धर्म कोई कमजोर धर्म नहीं है सनातन धर्म कोई ऐसा धर्म नहीं है जो कि कहीं से आके इस धर्ती पर उसको प्रकट कर दिया गया हो सनातन धर्म तब से है तब इस धर्ती पर मानव जाती भी नहीं थी मानव नाम की कोई चीज भी नहीं थी ये सनातन धर्म तब से है तब से ये धर्ती अपने अस्तित्तों में आई है ये सनातन धर्म ही है जिसकी वज़े से आज देखिए पूरी दुनिया कहीं कहीं टिकी हुई है पूरी दुनिया कहीं कहीं देखिए आज अच्छी तरह से आगे बढ़ रही है चल रही है ये ही सनात और देखिए जिस तरह से लोग अलग अलग तरह की बातें करते हैं सनातन सत्य को देखिए पकड़ने की बातें करते हैं तो उनको हम बता दें कि देखिए सनातन का जो सत्य है उसको वही व्यक्ति पकड़ सकता है जिसका बौदिक विकास हो चुका है या जिसकी एक्छाएं उ उसके कंट्रॉल में हैं जिसकी एक्षाएं उसके कंट्रॉल में हैं अब देखिए यहाँ पर कुछ ऐसे महतपूर चीज आपको बताने वाला हूँ जो के आपको जानना बहुत ही जरूरी है देखिए सनातन का पर्या है हिंदू, सिख, बौद, जैन ये सनातन धर्म का हिस्सा हैं बौद, देखिए अपने आपको सनातनी कहते थे और देखिए यहाँ पर एक चीज और बतायता हूँ नास्तिक जो के चारवक दर्सन को मानते हैं वो भी अपने आपको सनातनी कहते हैं सनातन धर्म के लिए किसी वस्ष्ष्ट पद्दती, कर्मकांड, वेस्भूसा को मा जरूरी नहीं है, सनातन धर्म परिवार को जर्म देता है, सनातन धर्म में देखिए वेध हैं, वेदानता है, मीमान सा है, चारवक है, जैन है, बौध हैं, यह सनातन धर्म का हिस्सा हैं, यह सब सनातन धर्म से जड़े हुए हैं, और देखिए यह सब सनातनी हैं, अब विग्यान भी सनातन के सत्य को अभी तक नहीं पकड़ पाया है। विग्यान भी तक नहीं पकड़ पाया है। तो देखिए सीता को माता सीता को रावण क्यों ले गए देखिए ये राम की लीला है ये राम की लीला है ये राम ही जाने और रावण भी देखिए अपने आप में बहुत बड़े विद्वान थे रावण को सब पता था कि ये सब राम लीला करने के बाद ही मुझे मौक्ष म और देखिए भगवान राम को धरती पर देखिए, एक atom के रूप में अनुने अपने आपको देखिए इस धरती पर अता रहा। धर्म की रक्षा की धर्म के बारे में उन्होंने बताया और देखे बहुत ही रामायण को जब आप पढ़ोगे तो आप समझोगे कि रामायण के अंदर क्या है एक परिवार किस तरह से रहता है परिवार की क्या क्या समझाय रहती है वो सब वो सब देखे भगवान राम ने स् तरह से समझा जिया जाना और उनसे आगे निकल कर आगे बढ़े ये मनिश्य को समझाया क्योंकि उन्होंने अवतार लिया मनिश्य रूप में क्योंकि भ्रमा जी ने बर्दान दिया था रावड को कि तुम्हें एक दुनिया में कोई नहीं मार सकता सिवाए मनिश्य के तो मनि सीता को रावर हरन करके इसलिए ले गया कि उसको मोक्ष चाहिए था बाकी सारी चीजें आप अच्छे से समझते हैं आगे देखिए अब बात करेंगे कि देखिए भगवान सिफ अपने आप में उनकी लिला तो देखिए सिवी जाने सिफ किस तरह से सक्ते साली हैं यह देखिए आपको सिफ पुराण से जाना जा सकता है अब देखिए हमारे यहांपर जिस तरह से आपके परिवार में देखिए एक बहुत बड़ा कौनवा होता है यहांभी हमारे देवी देफता भगवानों का बहुत बड़ा कौनवा है और ये होना भी चाहिए अकेला चना देखिए भाड नहीं फोड़ता ये बात देखिए सनातन धर्म आपको अच्छे से समझा रहा है किलियर समझा रहा है देखिए देवताओं में देखिए चलते हैं आपके गनेश भगवान सिब सक्ति विष्णू सूर्य प्रमूर्ती ब्रमा विष्णू महेस भगवान राम करश्न कार्थ के हनुमान इंद्र वायू वरुन अगनी रुत्र ततात्रे और देखिए यहां तो नदियों को भी देवी कहा गया है पेड़ों को भी पूचा गया है यहां पर देखिए पक्षियों की भी पूजा होती है देवियां देखिए सरश्वती मालक्ष्मी सती पारवती दुर्गा सक्ति काली सीता राधा महाविदा नवदुर्गा मात्रका और देखिए जहां जहां जरूरत हुई वहां मापारवती ने बहुत सारे रूप लिए स्रश्टी स्रश्टी का भी एक सम्यधान है ये जिसके आधार पर देखिए ये आगे बढ़ती रही है अब देखिए हमारे वेद रिगवेद यजुरवेद सामवेद अथरवेद ये हमारे चार वेद हैं उनके उपनिसद हैं उनके उपनिसद भी हैं और देखिए अन्य ग्र में आएगा कि देखे सनातन धर्म अपने आप में पूरी दुनिया को समेटे हुए सनातन धर्म सनातन धर्म से पवित्र धर्म कोई नहीं हो सकता सनातन धर्म से सकते साली धर्म कोई नहीं हो सकता हम सब सनातनी हैं और सनातनी ही रहेंगे उसके बाद चाहे ये प्रकृती चाहे लोग चाहे ये सारी दुनिया कहीं भी बटी हो किसी भी धर्म में बटी हो किसी भी छेतर में बटी हो लेकिन सब लोग सनातनी है क्योंकि जब से इस धर्ती को समझा है जब से इस धर्ती को जाना है तब से सनातन धर्म धर्ती पर पाया गया है जो कि मैंने आपको शुरुआत में बताया है कि सनातन धर्म का ना कोई अंत है और ना ही कोई आदी है तो दोस्तों सभी प्रेम से बोलिए मेरे साथ सनातन धर्म की जै जै श्री राम हर हर महादे जै श्री क्रश्न पूरी दुनिया ये जानती है कि देखिए रामायन में किस तरह से रामायन को रचा गया महावारत को किस तरह से रचा गया और भगवान स्री क्रश्न भगवत गीता को किस तरह से रचा गया देखिए ये राक्षसी प्रबिटी के जो लोग थे राक्षस थे उन सब का अंत करने के लिए इस तरह की योजनाय बनाई भगवान विश्णू ने और देखिए उनको अमली जामा पहनाया गया सनातन धर्म के अंदर साथियो सनातन धर्म को देखिए खतम करने की साजिस राच्छसों ने सुरू से रचिये और आज भी रच रहे लेकिन देखिए ये प्रभू की लीला है ये कभी न खतम होता है इसका कोई अंती नहीं है क्योंकि ये है सनातन धर्म यहां पर देखिए प्रहमा विष्णु महेस क्या लीला रचते हैं ये तो वही जाने लेकिन देखिए आपको एक चीज इस पूरे वीडियो में समझ में आ गई होगी कि सनातन धर्म ही दुनिया का सबसे पुराना सक्टसाली और साफ और सुद्ध और देखिए अक्षे विचारों का धर्म है इस वीडियो के माध्यम से जो जानकारी आप तक पहुँचिए अगर वो जानकारी आपको अक्षी लगी है तो आप देखिए इसको सेर करें कमेंट्स करें लाइक करें और चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल ना भूलें फिर आते हैं हम देखिए धर्म के परचार के ल अबस्ट जानका से जाते हुए और चैनल को सेर के लाइक बर्म करें करें दो के लिए वगी हैं अबस्ट आपको जाइक दो पहुँचिछ ना प्या और चैनल के लाइक लाइक करें हाव एक लाइक.